वर्तमान करोना काल में जबकि लाकडाउन भी चला है कोविट के मरीज भी बहुत बढ़ रहा है ऐसे समय में देश में पत्रकारों की इस्थिती बहुत खराब हो रही है उनके उपर बहुत एक तरह से दवन से चला है शाशन प्रशाशन और पुलिस का इस बात की शिकायतें पूरे देश से मेरे पास आ रही है अगर मैं चर्चा करूं आज की बात तुझ आज जग्दीश परमार जी जो उज्जयन के क्राइम रिपोर्टर है और उन्होंने से बात ही मेरी तो उन्होंने बताए कि राजंदर रावत जो की पत्रकार है उज्जयन में माधवन अगर स्टेशन में वहां के डाक्टरों उनके खिलाफ फाई आर करा दी सरकारी का में बादा की जबकि बात ये साफ तोर पे है कि वो अपनी रिपोर्टिंग कर रहे थे हां एक मरीज को जमीन पे साड़क पले डाल लखाए उसकी रिपोर्टिंग वो नहीं करेंगे वो नहीं दि है प्रियोग नहीं कर रखी है तो वो प्रदीश फर्मा जी पत्रकार है संपादक है शेश प्रस्ण अखवार के अलिगर में तो उनके ऊपर भी मुकदमा दर्ज कर दिया गया वहां इसी बातकार रफ्तार करके रखा गया लोधा पुलिस्टी स्टेशन में कितना ब्रान न कोट मैं अभी कल और पर्सों लगातार याचिकाओं कि सुनवाई हो रही थी तो मैंने ये बात माने सर्वोचनाले में भी जहां ट्रपल्ड बन सुनवाई कर रही थी उनके सामने भी इस बात को रखी तब उन्होंने कहा कि मने कहा कि जूटे केस रइस्टर हो लातने जो ब सुनवाई कोट के अनुषर मानी जाएगी इस तरह की बात कहने के बाद भी माने सर्वोचनाले कह रहा है हमारा देश का संभीधान कह रहा है कानून कह रहा है कि चोथा स्थम्भ है अगर उनकी बात नहीं आ जाएगे मीडिया तो सूरी की तरह है जब पहुँचेगी तो ब प्रदीप शर्मा जी की बात हो राजंद रावत जी बात हो पत्रकारों पर इस तरह केस रेजिस्टर करना पूर्ण रूप से गलत है और देशवर के पत्रकारों की इस बात की शिकायद है कि ऐसा नहीं होना चाहिए समको साथ देना चाहिए दवाई करवी है लेकिन फिर भी आपको स्विकार कने हैं